Hello and welcome to PB Edu YouTube channel. तो यहाँ आज आपको लेसन प्लान बताया जा रहा है यूपी बोर्ड के सेवेंथ क्लास का मैक्रो लेसन प्लान, जो कि जो सब्जेक्ट है वो है गणित और जो आज का टॉपिक है वो है समांतर रेखा खींचना। तो जो कि सेवेंथ क्लास का टॉपिक है, हम एक चैप्टर को लेके चल रहे हैं रचनाओं को, तो हम उसके सारे टॉपिक कवर कर रहे हैं बच्चे को, जैसे हम कंटिन्यूएशन में पढ़ाते हैं तो सब लेसन प्लान हम बनाने वाले टॉपिक से उस चैप्टर से रिलेटेड। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको दिख रहा होगा सामान्य उद्देश्य, जो कि पूरे गणित के लिए सेम होते हैं, तो हम इस तरह से चार पांच लिख सकते हैं। उसके बाद है निर्देशात्मक उद्देश्य, जो कि टॉपिक से रिलेटेड होते हैं, मतलब समांतर रेखा खींचना जो है इस टॉपिक के ऊपर ये हम लिखते हैं पॉइंट्स कि बच्चे क्या क्या सीखेंगे यूजिंग ब्लूम टेक्सोनॉमी के एक्शन वर्ब्स। उसके बाद है पूर्व ज्ञान। तो पूर्व ज्ञान में क्या बताते हैं कि जो बच्चे हैं उनको समांतर रेखा के बारे में पता है, तो इसको आप इस तरह से अंडरलाइन करके लिख सकते हैं जो भी टॉपिक है। उसके बाद है टीचिंग एड। तो टीचिंग एड जो है जो भी आप यूज करने वाले हैं वो आपको लिखने होते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर सेवन कॉलम्स दिख जाएंगे, जिसके अंदर वन बाय वन हम देखेंगे कि जो टीचिंग पॉइंट है उसके अंदर सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन, प्रस्तावना लिखना होता है। उसके बाद जो भी आपने टॉपिक लिया है उसको आपको तीन भागों में ब्रेक करना होता है, और वो फर्स्ट भाग यहाँ लिखा है, फिर सेकंड भाग सेकंड पेज में, थर्ड भाग थर्ड पेज पे लिखा होगा। तो तीन टीचिंग पॉइंट मिनिमम बनते हैं। उसके बाद है बिहेवियरल ऑब्जेक्टिव, जिसमें सबसे पहले आपको लिखना है विद्यार्थियों के पूर्व ज्ञान को नवीन ज्ञान से जोड़ना। तो यहाँ पर ये हो गया। प्यूपिल टीचर एक्टिविटी में आप क्वेश्चंस देते हैं, शुरू में क्वेश्चन पूछते हैं बच्चे के, जो लास्ट क्वेश्चन का आंसर होता है वो आपका टॉपिक होता है, जिसको आपको इस तरह से शुरू में स्टेटमेंट ऑफ एम की फॉर्म में बोलना होता है। अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा प्यूपिल एक्टिविटी। तो नेक्स्ट जो कॉलम दिख रहा है इसके अंदर जो भी आप प्रश्न पूछ रहे हैं बच्चे जो है आंसर करेंगे, तो आपको वो प्यूपिल एक्टिविटी है, बच्चे जो क्रिया कर रहे हैं तो आपको यहाँ लिखना है। उसके बाद जो विधि आप यूज कर रहे हैं, टीचिंग मेथड लिखा है, तो यहाँ इस वाले कॉलम में टीचिंग मेथड और जो भी आप टीचिंग एड यूज कर रहे हैं उसके मिनिएचर लगेंगे। इवेल्युएशन यानी कि मूल्यांकन, ये हर एक टीचिंग पॉइंट मतलब आपने जो भी टॉपिक का पार्ट पढ़ाया है उसके बाद आपको एक मूल्यांकन प्रश्न पूछना होता है जो इस कॉलम में आएगा। और ये ब्लैक बोर्ड समरी के अंदर आपको छोटे से ब्लैक चार्ट पेपर को यूज करके सिल्वर पेन से यहाँ पे ब्लैक बोर्ड को जैसे आप मैनेज कर रहे हैं रियल में वो लिखना होता है। तो सबसे पहले आप बोल देंगे आज हम समांतर रेखा खींचना सीखेंगे, तो इसे आपको अंडरलाइन करना रहता है। उसके बाद जो फर्स्ट पॉइंट है ऑफ दिस टॉपिक, तो आपको टीचिंग पॉइंट में लिखना है। यहाँ पर ज्ञान और अनुप्रयोग जो कि आपने ब्लूम टेक्सोनॉमी में पढ़े होंगे उससे आपको लेके लिखना है। तो जैसे कि यहाँ पर हमने लिया एक्शन वर्ब लेखन, यहाँ पर लिया है प्रयोग, तो हमें ये लिखना है। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि जो टीचर यहाँ पे समझा रहा है वो हमें यहाँ लिखना है। रचना के चरण जो भी स्टेप्स है वो लिखे हैं। उसके विद्यार्थी जो है वो भी लिखेंगे, स्टेप्स को नोट डाउन करेंगे तो वो लिखना है। प्रदर्शन विधि, क्योंकि टीचर जो है वो रचना करके दिखा रहा है। और यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछेंगे जो कि है मूल्यांकन का प्रश्न। उसके बाद यहाँ पर आता है जो भी टीचर समझा रहा है रचना के स्टेप्स हैं, यहाँ पे रचना करके दिखाई जा सकती है। प्रदर्शन विधि है तो प्रदर्शन विधि लिखेंगे। और यहाँ पर साथ में आप यहाँ पर रचना इस तरह से जैसे स्टेप्स आप लेफ्ट में बोर्ड पे लिखोगे और राइट में रचना करके दिखाओगे वो सब आप शो कर सकते हो इन दी ब्लैक बोर्ड वर्क। अब ये फर्स्ट खत्म होता है टीचिंग पॉइंट, तो सेकंड जो है प्रश्नोत्तर है, क्योंकि मैथ्स में प्रश्न प्रश्न बहुत सारे होते हैं इसलिए आप उसे भी टीचिंग पॉइंट ले सकते हैं। फिर यहाँ पे प्रयोग ले सकते हैं, प्रयुक्त करेगा मतलब बना के दिखाएगा, चलो। उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे जो टीचर बता रहा है नेक्स्ट, या फिर जो विद्यार्थी वो खुद से करेंगे तो ध्यानपूर्वक सुनेंगे, टीचर पहले क्वेश्चन करेगा, थोड़ा सोल्यूशन बताएगा हाफ़, और फिर वो बच्चा करने वाला है। तो उसके बाद यहाँ पर आगे कंटिन्यूएशन में है, अगर विकासात्मक प्रश्न जो है वो अगले क्वेश्चन अगले जो टॉपिक है उससे रिलेटेड होता है तो एक प्रश्न पूछ लिया, उसके बाद जो नेक्स्ट टीचिंग पॉइंट है जो कि थर्ड टीचिंग पॉइंट आ गया, साथ में यहाँ बिहेवियरल ऑब्जेक्टिव व्यवहारिक उद्देश्य में आप ब्लूम टेक्सोनॉमी से पॉइंट्स लेके लिखेंगे और फिर यहाँ पर स्टेप्स दिखाएँगे, स्टेप्स करके यहाँ पे विद्यार्थी जो है ध्यानपूर्वक सुनेंगे लिखेंगे, ये प्रदर्शन विधि होगी और लास्ट में आपको एक मूल्यांकन प्रश्न पूछना है और साथ में ब्लैक बोर्ड समरी। अभी तीन टीचिंग पॉइंट खत्म होने के बाद आपको पुनरावृत्ति करनी होती है, तो पुनरावृत्ति में भी आप तीनों टीचिंग पॉइंट से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, बच्चों से कोई क्वेश्चन करने को दे सकते हैं बोर्ड पर और यहाँ एक्टिविटी करा सकते हैं। और फिर निष्कर्ष कथन में आपको बताना है कि आज हमने ये जो टॉपिक है वो सीखा। और फिर लास्ट में होमवर्क होता है, तो होमवर्क के अंदर आप एक्सरसाइज के क्वेश्चन जो भी आपने पढ़ा है उससे रिलेटेड और साथ ही जो रियल लाइफ एक्टिविटीज होती है उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन दे सकते हैं। तो अगर आपको ये अच्छा लगा हो, लेसन प्लान रेफरेंस अच्छा लगा हो और इंफॉर्मेटिव लगा हो, इसके साथ ही आप अगर बीएड के और असाइनमेंट्स, लेसन प्लान और ब्लू प्रिंट्स की रेफरेंस भी लेना चाहते हैं तो आप PB Edu यूट्यूब चैनल को फॉलो सब्सक्राइब करें और कोई भी वीडियो मिस ना करने के लिए आपको बेल आइकन को भी प्रेस करना होगा। Thank you.